सेहत is sponsored by Mark Lab Immunity Booster Immuno Top H Mark Lab का Immunity Booster Immuno Top H जिसमें है अश्वगंधा, गिलोई, तूलसी, जेंक और विटमिन C करोना को हराना है तो Immuno Top H ही खाना है Online Order Available नमस्कार अदाप, मेरा नाम है सरवत, आप देख रहे हैं सेहत ललन टॉप का Health Show जहां बात होती है हमारी और आपकी Healthy पहला सेग्मेंट है हाल चाल, आज बात करेंगे कैसे कफ सिरप के बारे में जिसे लोग नशे के लिए इस्तमाल कर रहे हैं, यह कितना खतरनाक है आपको उसका अंदाजा भी नहीं है दूसरा सेग्मेंट है तन की बात, जिन्दा रहने के लिए एक ही किड्नी काफी क्यों होती है और तीसरा सेग्मेंट है खुराग, यानि एक जखकास सी Health Tip जैसे रोज एक अंडा खाना कितने कमाल की बात है ये बात है साल 2016 की, मार्च में एक खबर आई कि एक कफ सरब है कोरिक्स नाम का, बहुत ही बॉपलर है, अम में से कई लोग इसे खासी जुकाम के टाइम पे लेते हैं खेर 2016 में से बनाने वाली कंपनी फाइजर ने से बनाना बंद कर दिया, कहा गया कि लोगों की सेहत के लिए ठीट नहीं, पर दिल्ली हाई कोर्ट समयत कई जंगा इस पर जो मुद्दा है वो उठा, काफी हाय तौबा मची और उसके बाद बैन उठा लिया गया, पर Health Ministry और ये दवाई बटाने वाली कंपनी के बीच जद्दो जहद जोती वो जारी रहे, आया साल 2018, Health Ministry ने फिर से सारडॉन, कोरेक्स, समयत 326 और दवाईयों पर बैन लगा दिया, अब आप सोच रहे होंगे कि Health Ministry और हम आज कोरेक्स के पीछे क्यों पड़े हैं, वजा हैं ललन्ट आपके मन में एक सवाल आया होगा, कि भला कोई खासी सुकाम का सिर्फ यूँ खरीद कर क्यों पिएगा भई, वजा है नशा, जी, कोरेक्स को लोग दवाई के तौर पर कम और नशे के लिए ज्यादा इस्तमाल करते हैं, शराब समझ कर बोतले पी जाते हैं, लथ लग जात कोरेक्स की कई तरह के preparation marketing एक इव sealis, और एक्स कोरेक्स्टी, ये सब के chemical composition different होते हैं, लेकिन कोरेक्स के just preparation से नशे की लथ लग सकती है, उसमें कोडी नाम के जो कि मॉर्फिन यानि कि अफीन ग्रूप को बिलॉं करता है। डॉक्टर्स इसे कफ पेम और बचों के डाइरिया के लिए प्रिसक्राइब करता है। इसके साइड एफेक्ट से कभी हमें नीद आती है। थोड़ी सी ड्राउजिनेस में होती है। लेकिन को अगर बहुत ज्यादा अमाउंट में लिया जाए। सोचिए किसी ने कोडीन की पूरी बॉटल पी ली। तो यह हमारे दिमाग के रिवार्ड सेंटर को एक्टिवेट कर सकता है। तो इससे क्या होता है। तो हमें प्लेजर या फिर यूफोरिया फील होता है। और एक एंजॉयमेंट या खुशी महसूस होता है। तो इसके वज़े से हम इसे बार बार लेने लगते हैं। और नशे के शिकार हो जाते हैं। UYPD इसे रीक्रियेशनल एक्टिविटी या फिर प्रेशर में आके लेने लगता है। कभी कभार सोशल एड्समेंट प्रॉब्लम्स के वज़े से लेने लगता है। गौर्मेंट ने इसके सेलिंग पे काफी सारे रेस्ट्रिक्शन लगाए हैं। बिना डॉक्टर्स के प्रेस्ट्रिप्शन के ये अविलेबल नहीं होना चाहिए। लेकिन कुछ लोग इसे ओवर दे काउंटर खरीदने को मैनेज कर लेते हैं। और फिर नशेके चिकार हो जाते हैं। पंजाब और बाकी Northern States of India में खास करके ही बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो चुकता है। अब आते हैं काफसरप से होने वाले नुकसान पर। इसे नशेक ले इस्तमाल करने वालों को ये मालू होना चाहिए कि इसका उनके शरीर पर क्या असर पढ़ रहा है। और अगर आपको इसकी लथ लग चुकी है तो फिर इसे छुटकारा कैसे पाएं। अन्य और फीप अदार्थों की तरह कोडीन का भी एक कैरेक्टर है जिसको मेडिकल टर्म्स में टॉलरेंस बोलते हैं। यानि कि समय के साथ नशे के अनुभव के लिए आपको ज्यादा से ज्यादा एमांग सेवन करना पड़ता है। तो इससे कोडीन टॉक्सिसिटी या फिर जहर्पन के सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं। एंजाइटी, डेप्रेशन, ड्राउजिनेस यानि कि सामानिय से ज्यादा नहीं दाना, भूख नालगना, वेट लॉस यह सारे प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। लगातार, ड्राउजिनेस और मूड स्विंग्स के वजए से आदमी फोकस नहीं कर सकता अपने सोशल रस्पॉंसिबिलिटी और रिलेशन्शिप से भी दूर भागता है। इसमें अगर advanced toxicity हो जाए, जादा दिन तक आतमी इसके नशे के शिकार हो जाए तो आगे चलके lung infection और हार्ट बीट में irregularities और brain damage भी हो सकता है। जब कोई coding addict इसे लेना बंद कर देता है, तो इसके withdrawal symptoms दिखाई देने लगते हैं। शुरू में headache, vomiting, बेट में दर्थ, भूख न लगना ये सारे symptoms आते हैं। और बाद में कई महीनों तक psychological symptoms like depression continue कर सकता है। तो लथ छुडाना difficult हो सकता है, लेकिन doctors है, psychiatrists इसके treatment करते हैं। और इसके लिए drug de-addiction centers हैं जहाँ पर treatment का success rate जादा होता है। इसमें family और psychological support की भी जरूरत होती है। पेशेंट्स अपने concern और अपना दुख शेयर करें। फ्रेंड्स के साथ, family के साथ, doctors के साथ। और अपने will power को strong रखें, मजबूत रखें, तो नशे से लथ छुडाया जा सकता है। सुना आपने। इसलिए अगर आप नशे के लिए कफसरफ का इस्तमाल करते हैं या फिर ऐसी किसी इंसान को जानते हैं, तो इस तक ये जानकारी सरूर पहुचाईए। अब बढ़ते हैं अगले सेग्मेंट की तरह। आपको बताएं, आपकी दोनों किड्निया सेम साइस की नहीं होती है। ये आपके रिप केज के ठीक नीचे होती हैं पीछे की तरह। अब राइट वाली किड्नि लेफ्ट वाली किड्नि से थोड़ी छोटी होती है और थोड़ी लटकी होई होती है, क्योंकि उसे अट्जस्ट करना होता है आपके लिवर का। हाला कि शरीर में दो किड्निया होती हैं, पर जीने के लिए काफी है, हर किड्नी में 15,00,00 blood filtering units होते हैं, यानि खून साफ करने के लिए मौझूद units, इनका नाम होता है nephrons, ये खून से यूरिया नाम के waste को निकालता है, अब खून साफ करने के लिए शरीर को चाहिए होते हैं तेन लाग nephrons, इतना तो एक किड्नी के पास आराम से होते हैं, इसलिए एक किड्नी से आराम से काम चल सकता है, अब एक मिनट में आपकी किड्नियां आधा कप खून साफ करते हैं, और दिन भर में इतना कि एक छोटा सा बाथ टब भर जाए, अब सबसे ज़रूरी बात, हम किड्नी के लिए खराब है, इतना कि आपको हाइपो नाक्रीमिया नाम की परिशानी हो सकती है, इसमें होता क्या है कि खून में मौझूद नमक, सोडियम इतना ज्यादा घुल जाता है क्योंकि किड्नियां इतनी तेजी से काम नहीं कर पाती है, इस कंडिशन के वजहां से आपके सेल्स में सूजन आ जाती है, इसलिए आठ से नौ का पानी रोज पीजिये, उसे ज्यादा नहीं, अब बारी है सेहत के आखरी सेग्मेंट की, खुराग, एक जखास सी हेल्थ टिप An apple a day keeps the doctor away, यह तो हमने सुना है, पर क्या आपको पता है कि रोज एक अंडा खाना भी आपकी सेहत के लिए बहुत फाइदे मन्द है, यह आपकी आखों की हिल्थ के लिए काफी अच्छा है, कैटराक्ट जैसी परेशानिया आपसे दूर रहेंगी, साथ ही अंडों से अंजर का खत्रा कम होगा, इसमें मौझूद जो portion है, जो nutrition है, वो आपकी brain के health के लिए फायदे मन्द है, अंडे में vitamin A होता है, और vitamin B12 होता है, यह आपके immune system को healthy रखता है, प्रोटीन तो कूट कूट कर भरा होता है अंडे में, इसलिए जो आपकी mass patient है, वो भी मजबूत र नहीं है, तो रोज एक अंडा जरूर खाईए और healthy रही है, आज सहत में इतना ही, अच्छा अगर आप एक doctor है और हमसे कुछ share करना चाहते हैं, तो जो email आईडी इस वक्त आपको अपनी screen पर देख रही है, उस पर हमें एक mail पेज़ दीजे, क्यामरी के पीछे हमारे साथ हम Facebook पेज को लाइक करिए, YouTube पे देख रहे हैं तो मारे चानल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दीजे, ताकि जब भी हम कोई नहीं है विडियो अप्लोड करें, तो उसका notification आपका सबसे पहले पहुचे है, शुक्रिया आपका